हेलो फ्रेंड्स वेलकम टुरेडियन कंपिटिशन क्लासेज आज हम लोग इंडियन पॉलिटी के तहत एक महत्पण टॉपिक करने वारे हैं और इससे समधित पीटी में भी कोशन पूछा गया था तो ये बहुत ही महत्पण है मेंस के एकजाम के लिए एक रास्ट एक चुना बहुत हाईलाइटेड बात है आप इस कूर थोरा सा देख लिजेगा मैं हेल्पिंग मेट्रियल आपको दे रहा हूं लोकतांतरिक भारत में लोकसभा और विधानसभा का चुनाओ एक साथ कराय जाने के प्रगडिया को ही एक नारा का रूप दिया गया है जिसे वन नेशन वन एलेक्शन कहा गया है भारत के बिधी आयोग द्वारा एक स्वेध पत्र मसोदा जारी कर 2019 में लोकसभा और विधानसभाओं के चुनाओ साथ सत कराने के सिपारिस की गई है जातर बहे कि स्वेध पत्र आयोग की संभावित सिपारिसों की एक स्रेंखला है एक साथ चु वन एलेक्शन में सबसे पहला तरक यह दिया गया है कि वह विकास और मुखी विचार है यह द्विध पर चुनाओ की बारंबरता के गारण बारंबर या बार बार आदर साचार सहीता लगाना पड़ता है जिससे सरकार आवसक नीतिकत नहीं ले पाती है और बेविन योजन चुनाओ की गतिवीधिया परभावित होती है इससे विकास अवरुद्ध हो जाता है यह आप पाक्ष में तरक दे सकते हैं कि बार बार चुनाओ होने से क्या होता है आदर साचार सहीता जो है वो लगाना पड़ता है जिसके विचे जो योजनाएक क्रियानवित की जा रही है वो परभावित होती है या नई कोई भी चीजों पर डिसियन नहीं ले पाती है पहला तरक है दूसरा तरक है इससे चुनाओ पर होने वाले भारी खर्च में कमी आएगी और रास्टिये कोस में बिढ़ दी होगी यह दूसरा तरक आप दे सकते हैं कि इसमें जो खर्च हो तो यह भारती हैं तो यह भारी खर्च वाला चुनाओ होगा तीसरा पॉइंट में आप दीजेगा लुकसभा और विदानसभा के चुनाओं को एक साथ कराने से काले धन पर रोक लगेगी और प्रष्टाचार पर कुछ लगाम लगेगी यह चुनाओं सुधार के जिसा में कारगर सिद्ध हो सकता है यह तीसरा पॉइंट में आप जरूर डाल दीजेगा उसके बाद देखें चौथा इससे करमचारियों के मूल करितियों के निर्वहन में तेवरता आएगी साथ ही लोगों के सारवजनिक जीवन के बैख्यान में भी कमी आएगे गार तलब है गार तलब है कि हमारे यहां चुनाव कराने है तूं शिक्छकों एवं सरकारी करिमचारियों की सेवाएं ली जाती है जिससे उनका मूल करतबे मूल कार्ये परवाभित होती है उसके बाद देखेगा यह तो बहुत इंपॉर्टेंट बात है उसके बाद चुकि सभी सरकारी करुचाडियों का ये कि समय में उपयोग किया जा सकता है हम सतरकेता भी बरा सकते हैं और कालेधन बूत्ट कैप्टिरिंग आदि जैसे कारखों को कम किया जा सकता है ये 4-5 पॉइंट से आप पक्च में टाल दिजेगा बिपक्च में भी तरक आप दे सकते हैं आपको कहा है कि पक्ष और विपक्ष में उत्त्र दिजिए दिखेगा या देश की संगे ढाचे के इसाजना हो. या देश की संगे ढाचे इन्डिया oh six बोलने में जितना अच्छा लगता है, उतनी व्यावारीक द्रिश्टी से पेचीदा और मुली हीन है उसके बाद असमननी है कि 1922-1962 और 662 लोग सभायों सभी राज्य विधान सभाओं के चुनाओं एक साथ हुए थे तब केंदरे बंग सभी राज्यों में सिर्फ कांग्रिस की सरकारे थी लेकिन जब से राज्यों में अन्य दलों के सरकारे बढ़ने लगी तो समस्याएं सुर्फा की मुग के तरह बढ़ने लगे फलता राज्यों के चुनापने समयानशार होने लगे यहां यह उल्यकनी है कि संसदी मॉडल के तहत लोग सभा और विधान सभा दोनों का कारिकाल पांच वर्सका होता है परन्तु इस अनुच्छेद 85 का 2 का खो के तहत राश्टपती लोग सभा को और अनुच्छेद 124 का खो के तहत राज्यपाल विधान सभा को भंग कर सकते हैं इस परकार से मध्यावदी चुनाव नौ होने पर सेज समय के लिए कभी के अंदर सरकार तो कभी राज्य सरकार मजधार में फसी रह जाएगी और देश में हमेशा एक त्याही राज्यप में राश्टपती सासन लगा रहेगा ये वी पक्ष में तर्क है इससे लोग तांत्रिक मुल्यों का छरण भी होगा अगर चुनाओं एक साथ हुआ तो संभव है कि इससे कभी राश्ट्य मुद्दे के सामने छेत्रे मुद्दे गौन हो जाएंगे और कभी छेत्रे मुद्दों के सामने राश्ट्य मुद्दे गौन हो जाएंगे भारत में एक साथ चुनाओं करने के लिए शमीधान के कई अनुच्छेदों जैसे 83, 85 का 2 का पाँच अनुच्छे 171, अनुच्छे 174, 2 का पाँच आदी जन परतिनिया मनस्वएक्यावन में संसोधन करना पड़ेगा एक साथ चुनाओ सासन के तरफ राज जी अपने राज जी के चुनाओं के लिए केंद्र सरकार के तरफ देखेगा जो संगे ढाचे के तरफ राजनितिक स्वायत अता के खिलाफ हो जाती है उसके बाद देखेगा एक साथ चुना होने पर केंद्र वो राज दोनु जग एक ही पार्टी के वर्चस्ट्र को बरहवा मिलेगा इससे देश में अधिनाया कववादी ताना साही सरकार के उत्थान की परवड़ती परवल होगे जो संगे लोकतंत्र के लिए खत्रा सावित ह होगा तो इस परकार जो है अब निसकर्स के रूप में आप कह सकते हैं निसकर्स ता वन इंडिया वन एलक्षन की मनसा को पिछले चुनावों के नुभवों को देखते हुई समीची नहीं लगता है क्योंकि इसे भारत जैसे बहुत धर्मी और बहुत अलिये एक विशाल द आप इसको एक से दो बार देख भी लिजेगा इसका पीडियाफ में आप लोग को लब्द करा दूंगा हमारे टेलीगराम चैनल पर आप वहां से इसको प्राप्त कर सकते हैं और हेल्पिंग मेंटरियल के रूप में यूज कर सकते हैं लिखने का तरीका कंप्लिकली आपका होगा और आप इसको जिस भी उत्य से जिस तरह से डाइगराम के माध्यम से भी लिख सकते हैं दोस्तों तो बस आज के वीडियो में इतना ही धन्नवाद